Hello everyone, welcome to our YouTube channel ITI education. ITI pass holders के लिए एक न्यू वैकेंसी निकल कर आ रही है Punjab state power corporation limited की ओर से। यहाँ पे इलेक्ट्रीशियन ग्रेड 2 एवं जूनियर प्लांट अटेंडेंट की रिक्रूटमेंट निकाली गई है ITI pass holders के लिए। इस वीडियो में बने हुए रहिएगा, मैं आप सभी को सारा डिटेल बताऊंगा, चाहे सिलेक्शन प्रोसेस से रिलेटेड हो, एप्लीकेशन फीस से रिलेटेड हो, फॉर्म कैसे भरना है, सारा डिटेल बताऊंगा। इसका नोटिफिकेशन डाउनलोड करने के लिए और इसका फॉर्म ऑनलाइन फिल करने के लिए आप सभी www.itieducation.com website Google या क्रोम में सर्च कर लीजिए। Then यहाँ पे एक ITI सरकारी नौकरी का सेक्शन बना हुआ है, इस सेक्शन से सभी नोटिफिकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं गाइस। यहाँ पे देखिए बहुत सारा वैकेंसी अभी 2024 में निकला हुआ है गाइस, और बहुत ही बहुत भारी निकल रहा है। जैसे अभी राजस्थान इंस्ट्रक्टर का निकला, मध्य प्रदेश पावर जनरेटिंग कंपनी का निकला, राजस्थान जूनियर इंस्ट्रक्टर हो गया, सेल हो गया, उसके बाद BSPCL technician, railway technician, बहुत सारा फॉर्म आया हुआ है गाइस। तो आप सभी इस वेबसाइट से सभी का नोटिफिकेशन डाउनलोड कर पाएंगे और यहाँ से अप्लाई कर पाएंगे। साथ ही साथ नीचे में लिंक मिल जाएगा टेलीग्राम ग्रुप का, वहाँ पे जुड़ सकते हैं। और चैनल पर पहली बार आए होंगे सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल कर दीजिएगा गाइस। तो गाइस इस वाले फॉर्म में एक बात आप लोग को ध्यान रखना होगा कि यहाँ पे वही कैंडिडेट अप्लाई कर पाएंगे जिनका मैट्रिकुलेशन लेवल तक एक पंजाबी लैंग्वेज पास रहना जरूरी है गाइस, ठीक है। जो आप लोग का सब्जेक्ट के रूप में होना चाहिए पंजाबी लैंग्वेज गाइस, तभी आप लोग इस फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे। अदरवाइज आप लोग का मैट्रिकुलेशन लेवल तक आप लोग का अगर पंजाबी सब्जेक्ट नहीं है तो आप लोग इस फॉर्म के लिए एलिजिबल नहीं है, अप्लाई नहीं कर सकते हैं गाइस। तो ये एक सबसे बड़ा टर्म एंड कंडीशन है, इसमें लिखा भी गया है, मैं आप लोग को दिखा दूंगा। तो देखिए यहाँ पे जो अलग अलग क्वालिफिकेशन है, टोटल चार पद है यहाँ पे। लेकिन यहाँ पे जो मेनली रूप से IT वालों के लिए है वो है इलेक्ट्रीशियन ग्रेड 2 और जूनियर प्लांट अटेंडेंट का यहाँ पे रिक्रूटमेंट है गाइस। और ये जो डिपार्टमेंट है Punjab state power corporation limited, ये पंजाब सरकार का ये उपक्रम है। और यहाँ पे देखिए ये फॉर्म जो ऑनलाइन भरा जाएगा तो ऑनलाइन 20 मार्च से स्टार्ट हो गया है फॉर्म, यानी कि 20 मार्च से फॉर्म स्टार्ट मतलब अप्लाई कर सकते हैं। और इसका लास्ट डेट है फॉर्म भरने का 9 अप्रैल 2024 तक इस फॉर्म को ऑनलाइन फिल कर पाएंगे गाइस। ऑनलाइन आवेदन करना है। Salary pay scale as per जो पंजाब गवर्नमेंट का नियम है उनके अनुसार आप सभी को यहाँ पे सैलरी पे स्केल आप लोग को मिल जाएगा guys. Total number of vacancy की बात करूँ तो इलेक्ट्रीशियन ग्रेड 2 में 88 पोस्ट है और जूनियर प्लांट अटेंडेंट में 75 पोस्ट आप लोग का है। तो यहाँ पे देख सकते हैं सीटों की संख्या ठीक ठाक है गाइज। उसके बाद मैं यहाँ पे आप लोग को क्वालिफिकेशन बताता हूँ क्या क्वालिफिकेशन रखा गया है गाइज। तो यहाँ पे देखिएगा फ्रेशर अप्लाई कर पाएंगे इलेक्ट्रीशियन ग्रेड 2 में। यहाँ पे आप लोग का मैट्रिकुलेशन और IT पास रहना चाहिए। इलेक्ट्रीशियन ट्रेड में मिनिमम 60% आप लोग का इलेक्ट्रीशियन ट्रेड में रहना चाहिए तो आप लोग अप्लाई कर सकते हैं। बाद बाकी यहाँ पे डिप्लोमा को भी मौका दिया गया है, डिप्लोमा अगर इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग में तो भी अप्लाई कर सकते हैं इलेक्ट्रिकल ग्रेड 2 में। नेक्स्ट जो पोस्ट है वो है जूनियर प्लांट अटेंडेंट। यहाँ पे ITI पास रहना चाहिए 60% के साथ में और ITI कोई भी ट्रेड में है तो आप लोग अप्लाई कर सकते हैं, एनी डिसिप्लिन यहाँ पे देख सकते हैं। उसी तरीके से डिप्लोमा भी किए हुए हैं कोई भी डिसिप्लिन में तो आप लोग अप्लाई कर सकते हैं गाइस। तो जूनियर प्लांट अटेंडेंट में सभी ट्रेडों को कैंडिडेट को मौका दिया है गाइस। और इलेक्ट्रीशियन ग्रेड 2 में ओनली इलेक्ट्रीशियन ट्रेड। तो ये आप लोग का हो गया, कोई भी एक्सपीरियंस का रिक्वायरमेंट नहीं है, फ्रेशर कैंडिडेट के लिए ये जॉब है गाइस। तो बहुत ही बेहतरीन मौका है। और मैंने स्टार्टिंग में ही बताया कि देखिए आप लोग का नॉलेज या क्वालिफिकेशन और पंजाबी ये मैंडेटरी है। देखिए यहाँ पे लिखा गया है क्वालिफिकेशन या knowledge of Punjabi is essential for the all post.
तो गाइस आप लोग का यहाँ पे ये चीज़ रहना चाहिए। अगर ये चीज़ नहीं है तो आप लोग यहाँ पे फॉर्म के लिए अप्लाई नहीं कर सकते, यानी कि आप लोग का जो नॉलेज बोल लीजिए या क्वालिफिकेशन बोल लीजिए वो आप लोग का रहना चाहिए। और यहाँ पे देख सकते हैं लिखा गया है for this purpose the candidate must have passed Punjabi of at least matriculation और इक्विवेलेंट लेवल, यानी कि मैट्रिकुलेशन लेवल में आप लोग का पंजाबी लैंग्वेज वगैरह जो आप लोग का है वो पास रहना जरूरी है गाइस। एज लिमिट की बात करूँ तो मिनिमम एज 18 साल है और मैक्सिमम एज 37 साल है। अपर एज लिमिट में आप लोग को छूट मिल जाएगा एज पर गवर्नमेंट के नियम के अनुसार। तो यहाँ पे 18 से 37 साल एज लिमिट यहाँ पे रखा गया है। एप्लीकेशन फ़ीस की बात करूँ तो यहाँ पे SC और PWBD candidate को छोड़ करके सभी को आप लोग को 1416 रुपया फीस पेमेंट करना होगा। वहीं पे SC और PWD candidate को टोटल 885 रुपया जो है ये एप्लीकेशन फ़ीस पेमेंट करना होगा। ये एप्लीकेशन फ़ीस आप लोग ऑनलाइन पेमेंट कर सकते हैं। सिलेक्शन प्रोसेस की बात करूँ तो आप लोग का ऑनलाइन CBT परीक्षा होगा। दो पार्ट में आप लोगों का पार्ट ए जो रहेगा वो आप लोग का नॉलेज और पंजाबी लैंग्वेज का पूछा जाएगा, 50 क्वेश्चन रहेगा। और पार्ट 2 जो रहेगा उसमें से आप लोग का ट्रेड का 70 क्वेश्चन रहेगा, जीके का 10 क्वेश्चन, रीजनिंग का 10 क्वेश्चन और जनरल इंग्लिश का 10 क्वेश्चन। ये वाला जो पार्ट 1 ये क्वालिफाइंग नेचर है, मेन मेरिट लिस्ट आप लोग का पार्ट 2 पे ही बनेगा गाइस। और इसमें पास करना जरूरी है, अगर इसमें पास नहीं करेंगे पार्ट 1 में तो आप लोग का पार्ट 2 कैलकुलेट नहीं होगा गाइस। और देखिए पार्ट 1 में मिनिमम आप लोग का 50% मार्क्स यानी कि 25% मार्क्स लाना जरूरी है। और पार्ट 1 में आप लोग का कोई भी निगेटिव मार्किंग नहीं होगा, लेकिन पार्ट 2 में आप लोग का निगेटिव मार्किंग होगा। पार्ट 2 में आप लोग का निगेटिव मार्किंग 1/4 होगा गाइस, ये बात ध्यान देना है। और पार्ट 1 में कोई भी निगेटिव मार्किंग नहीं होगा, सॉरी पार्ट 2 में होगा नेगेटिव मार्किंग, लेकिन पार्ट 1 में नहीं होगा, ये बात ध्यान देना। ये जो आप लोग का पंजाबी वाला जो लैंग्वेज टेस्ट होगा इसमें आप लोग का निगेटिव मार्किंग नहीं रहेगा, लेकिन इस वाले में निगेटिव मार्किंग आप लोग का होगा गाइस। और इसमें निगेटिव मार्किंग पार्ट 2 में 1/4 रखा गया है। और देखिए एग्जाम ड्यूरेशन टोटल 3 घंटे का पेपर होगा, 120 मिनट का आप लोग को समय दिया जाएगा गाइस। और क्वेश्चन पेपर आप लोग का जो रहेगा पार्ट 2 वाला इंग्लिश और पंजाबी दोनों में रहेगा। तो ये आप लोग का हो गया एग्जाम पैटर्न के बारे में। बात बाकी मैंने आप लोग को सारा डिटेल बता दिया हूँ, इसमें और भी कोई ज़्यादा विशेष जानकारी नहीं है और जो भी डिटेल था मैंने आप लोग को शेयर कर दिया हूँ। बात बाकी पंजाब के कैंडिडेट जो पंजाब राज्य के IT holder उनके लिए बहुत ही ग्रेट अपॉर्चुनिटी है। अगर आप लोग अदर राज्य से हैं तो भी अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन आप लोग को मैट्रिकुलेशन लेवल तक आप लोग का जो पंजाबी सब्जेक्ट है वो रहना जरूरी है गाइस, तभी आप लोग फॉर्म के लिए अप्लाई कर सकते हैं। PSPCL की ओर से जो भी रिक्वायरमेंट आता है उसमें पंजाबी लैंग्वेज मांगा ही जाता है मैट्रिकुलेशन लेवल तक। तो गाइस यही एक छोटा सा अपडेट था, मिलूंगा नई वीडियो में नई वैकेंसी के अपडेट के साथ। धन्यवाद।